पर होग अब आपके सारे फिजिक्स के नेस्टिमिंट माज़ाइब्स का सफाय है बस अपने फोन से कुशन की फोटो कीचो क्रॉप कर और तुरंद वीडियो सलुशन पाओ डाउलोड कीजिए डाउटन आप अभी है और फिर वाच्छाप कीजिए अपने डाउट सार्ट और फिर इन्होंने एक कोशन और पुछ है कि क्या यह जो ऑप्षिंस हैं A and B यह दोनों सेम है means कि जो रिन्यूएबल है और नौन रिन्यूएबल है क्या वो सिमिलर है एक्जास्टिबल और इन्यूएबल से तब हम सबसे पहले बताएंगे कि हम रिन्यूबल रिसोर्स किसक कहते है तो रिन्यूएबल सोर्सेस अफ एन्यूए हमारे वो होते हैं तो तौन डोस विच गान बी रिपलेप्लेथ caa nb-replेथ can be replaced as we use them and can be used to can be used to produce energy again अगें और जो हमारे non-renewable resources होते हैं, non-renewable sources are those, those which cannot be replaced again, cannot be replaced again, तो यह तो होगे हम non-renewable resources कैसे classify कर सकते हैं और renewable sources कैसे कर सकते हैं, second part में पूछा था हम से exhaustible और inexhaustible, तो exhaustible sources होते हैं, are those, जो हमारे क्या होते हैं, limited quantity में होते हैं, whose supply is limited, for example हमारे fossil fuels, example क्या है इसके, हमारा coal, petroleum, natural gas, etc. और inexhaustible होते हैं, inexhaustible sources are those, whose supply is unlimited, whose supply is unlimited, तो इसके example क्या है हमारे, example हमारा sun, क्योंकि sun कभी भी खतम नहीं हो सकता, और हमारा would, etc. अब second question एक और पुछा था कि, क्या ये दोनों options same हैं या नहीं, तो जो हमारे ये दोनों options हैं, they are similar, क्योंकि जो हमारा renewable sources होते हैं, renewable sources are inexhaustible, inexhaustible, whereas जो हमारे non renewable sources होते हैं, non renewable sources are exhaustible sources, sources, तो यह हमसे पूछा था कि, क्या ये similar हैं या नहीं है, तो हमने बता दिया, क्योंकि हमारे जो renewable sources हैं, अभी हमने definition पड़ी, कि वो क्या होते हैं, वो replaced हो सकते हैं, means कि उनकी quantity unlimited है, तो ये similar line है, कि unlimited quantity, और non renewable क्योंते हैं, means कि उनकी supply जो है, वो limited है,